चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है गृह व्यवस्था के उद्देश्य, पर्पस ऑफ management. क्या आवश्यकता पड़ती है होम management की, क्यों जरूरत पड़ती है? तो इनके उद्देश्य में तीन उद्देश्य हैं, उनकी बात कर लेते हैं। पहली है, पहला उद्देश्य है इनका ब्यूटी यानी सौंदर्य। ठीक है, व्यवस्था करने का उद्देश्य पहला क्या है? सौंदर्य, सौंदर्य प्रदान करता है। दूसरा है अभिव्यंजकता, अभिव्यंजकता, ठीक है, यानी इसमें ये रहेगा कि कला मनुष्य के विचारों को प्रकट करने का माध्यम है। किसी भी परिवार में गृह सज्जा के लिए जिन सामानों का प्रयोग होता है उन्हें देखकर उस परिवार में रहने वालों की रुचियों के विषय में पता चलता है। जैसे पेड़ है, जैसे सीनरी लगी हुई है रूम के अंदर, पेड़ है, उसमें फल वगैरह भी दिख रहे हैं, तो किसी को जो है वही पेड़ अच्छा लगता है, किसी को दो तरह की सीनरी लगी हुई है कमरे में, एक तरह से सूखा पेड़ लगा हुआ है और एक जिसमें फल वगैरह उसे दिखाया गया है आर्ट के थ्रू। तो कुछ लोगों को तो वो वाला पेड़ अच्छा लगेगा और दूसरों को दूसरी कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको सूखा पेड़ अच्छा लगता है, यानी किस तरह से देख रहे हैं। तो ये भी एक तरह से एक्सप्रेसनेस जो ये है, एक्सप्रेस करना, यानी अपनी भावनाओं को दूसरे तक, दूसरे के सामने एक्सप्रेस करना, किसके थ्रू? सौंदर्य के थ्रू, अभिव्यंजकता जैसे एक्सप्रेस करके, घर को मैनेज करके, यानी उसकी तरह उस तरह से दिखा सकते हैं। घर में प्रेम भाव या इस तरह से भी दिखा सकते हैं, दूसरों के सामने एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये पहला कौन सा हो गया? सौंदर्य, सौंदर्य ब्यूटी। इसका मेन उद्देश्य है होम management का मेन उद्देश्य यह है सौंदर्यता प्रदान करना। management करते हैं सौंदर्य प्रदान करने के लिए। दूसरा अभिव्यंजकता, एक्सप्रेस करने, करने के लिए, जो भी अपनी आर्ट है, कला है, वो कैसे दूसरों के सामने एक्सप्रेस करेंगे। और तीसरा है क्रियात्मकता। क्रियात्मकता यानी जो है इसमें एक साथ कई सारी चीजें, जैसे कि मेज है, घर छोटा है तो घर में किस छोटे से घर में छोटे से रूम है, छोटे से घर में एक रूम, एक किचन, एक लैट्रिन बाथरूम, तो इस तरह से जो है हम किस तरह से अपनी जो फर्नीचर की है सुविधा ऐसा रखें कि उसमें एक के साथ साथ वो मल्टी चीजों को, मतलब कई सारी चीजों को उसको यूज में ला सके। जैसे पढ़ने के लिए टेबल भी होना चाहिए बच्चों के लिए, तो ऐसी चीज जिसमें जो है जगह कम है तो उसमें डाइनिंग टेबल भी उसको बन सके, बेड है तो सोफा भी बन सके, मतलब इन सब चीजों को ध्यान में रखते ये भी एक बहुत बड़ा इसका उद्देश्य है। कौन कौन सी सौंदर्यता प्रदान करता है होम management, दूसरा अभिव्यंजकता प्रदान करता है और तीसरा है क्रियात्मकता प्रदान करती है। ठीक है, गृहिणी क्या करती है कि क्रियात्मक तरीके से आ, उसे जो है और मल्टीपल चीज़ों में मल्टीपल बनाती है। जैसे फर्नीचर वगैरह, इन सब गृहिणी को ज्ञान उनका ज्ञान होता है कि हाँ ऐसी ऐसी चीज़ें इसे इस तरीके से, इस management ढंग से कर सकते हैं। तो पहला कौन सा हो गया? होम management सौंदर्य प्रदान करता है। दूसरा, अभिव्यंजकता एक्सप्रेसिवनेस तीसरा तीसरा है क्रियात्मकता। ठीक है, तीन हो गई। सौंदर्य, अभिव्यंजकता और क्रियात्मकता। ये तीनों नोट कर लीजिएगा। होम management के तीन उद्देश्य हैं, सौंदर्य प्रदान करना, अभिव्यंजकता और एक्सप्रेसिव सॉरी एक्सप्रेसिवनेस तो ये अभिव्यंजकता और क्रियात्मकता। ठीक है, क्रियात्मकता। तो ये तीन चीज़ें हो गई। ठीक है, अब जैसे सौंदर्य है, घर में एंट्री करते हैं, रूम को देखते हैं, एक तरह से देखने में अच्छा लगता है, हर चीज़ व्यवस्थित है, होम एक तरह से management ढंग से चीज़ें रखी है, एक जगह रखी है तो ये क्या है, ये सौंदर्य प्रदान कर रहा है। घर में जैसे एंट्री करते हैं, सब लोग प्रेम भाव से रह रहे हैं, किसी तरह का लड़ाई झगड़ा, कोई चिड़चिड़ापन नहीं है, तो वो भी एक क्या है, management, ये भी एक तरह से management है। अच्छा, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। जब हर चीज सबकी आवश्यकताएँ पूर्ति होंगी, सबको टाइम से खाना मिल रहा है, सबके मनोरंजन का साधन उपलब्ध है, हर तरह से जिसको जो सामान चाहिए तो वो स्थान भी उसी स्थान पे मिल रहा है, तो किसी तरह का कोई चिड़चिड़ापन नहीं, सब मतलब आपस में भी बात भी करते हैं तो वो भी जो है प्रेम भाव से, तो कहीं भी इस तरह की चीजें नहीं लगती है। जैसे एंट्री करते हैं, ठीक है, हर चीज management ढंग से रखती रखी हुई है और आ, दूसरे लोग हमसे प्रेम से बात कर रहे हैं, तो ये चीज क्या हो गई, सौंदर्य को दर्शाता है। दूसरा, जैसे प्रेम भाव किस सबके बोलने का ढंग अलग होता है, एक्सप्रेस जैसे कहते हैं नहीं, दूसरे के सामने किस तरह से वो अपनी बात को एक्सप्रेस कर रहा है, तो ये भी एक बहुत बड़ा management के अंतर्गत इसका उद्देश्य आता है। ठीक है, तो पहला कौन सा हो गया, सौंदर्य। दूसरा एक्सप्रेसिवनेस, जैसे दूसरों के सामने किस तरह से अपनी आर्ट को प्रेजेंट करना, अपनी management को प्रेजेंट करना, ये अभिव्यंजकता है। तीसरा है फंक्शनलिज्म, यानी क्रियात्मकता। ठीक है, कितनी चीजों को क्रियात्मक तरीके से मल्टीपल उसमें बना सके, जैसे अभी एग्जांपल दिया टेबल का, उसी तरीके से। तो तीन उद्देश्य हो गए, सौंदर्य, अभिव्यंजकता और तीसरा है क्रियात्मकता। ठीक है, तो ये तीन के तीन उद्देश्य होम management के, तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही।